नमस्कार, मैं रवीश कुमार। देवेगौड़ा के पोते को देवेगौड़ा की बनाई पार्टी से सस्पेंड कर दिया गया है। एचडी देवेगौड़ा के निजी सचिव रहे के आर शिवकुमार ने निलंबन पत्र पर दस्तखत किए हैं। इस समय के आर शिवकुमार जनता दल सेकुलर के महासचिव हैं। वीडियो वायरल होते ही जनता दल सेकुलर के कई विधायक प्रज्वल रेवन्ना को पार्टी से निकालने की मांग करने लगे। न्यूज़ 18 के पत्रकार डीपी सतीश ने लिखा है कि 19 में से कम से कम 10 विधायक ऐसा चाहते हैं। यह देवेगौड़ा का सबसे बड़ा इम्तिहान होगा। मगर हम इस वीडियो में पहले गृहमंत्री अमित शाह और केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर के बयान की बात करेंगे, फिर इस एफआईआर में क्या कमियां हैं, महिला संगठनों ने क्या कमियां बताई हैं, उसकी भी बात करेंगे। पहले इन दोनों नेताओं की बात करते हैं जिन्होंने कहा है कि कांग्रेस सरकार को पता था, पहले से पता था, तो कार्रवाई करने में देरी क्यों हुई। गजब की स्पिन गेंदबाजी हो रही है। सारी खबरें आ रही थीं कि बीजेपी के नेतृत्व को प्रज्वल रेवन्ना द्वारा की गई यौन हिंसा और यौन शोषण के बारे में महीनों से पता था, हजारों वीडियो थे। अब कांग्रेस सरकार के ऊपर दोष मढ़ दिया गया कि राज्य सरकार को पता था और कार्रवाई नहीं की गई। पहले हम बीजेपी के उस नेता देवेराजे गौड़ा का एक पुराना इंटरव्यू दिखाना चाहते हैं जिन्होंने अपनी पार्टी को प्रज्वल रेवन्ना के बारे में पहले ही पत्र लिखकर बता दिया था। देवराजे गौड़ा ने मई 2023 में बीजेपी के टिकट पर प्रज्वल के पिता एचडी रेवन्ना के खिलाफ विधानसभा का चुनाव लड़ा, हार गए और तीसरे नंबर पर आए। मई में चुनाव हारने के 4 महीने बाद बीजेपी नेता देवेराजे गौड़ा वार्ता भारती के स्टूडियो में इंटरव्यू देते हैं।
ಅಫಿಡವಿಟ್ ಹಾಕ್ಬೇಕು ಒಂದು ಅಕ್ಯೂಸ್ಡ್ ಮೇಲೆ ಅಫಿಡವಿಟ್ ಆ ಅಫಿಡವಿಟ್ ಹಾಕಬೇಕು ಅಂತ ಲಾ ಅಲ್ಲಿ ಕಡ್ಡಾಯವಾಗಿ ನಾಮಪತ್ರ ಇರಲೇಬೇಕು.
वीडियो 3 सितंबर 2023 को यूट्यूब में अपलोड हुआ है।
ಹಾಕಿದಂಥ ಎ ಮತ್ತು ಬಿ ಫಾರಮ್ಗಳಂತಂದ್ರೆ ನಾಮಪತ್ರ ಇರಲೇಬೇಕು.
इस इंटरव्यू में देवेराजे गौड़ा आरोप लगा रहे हैं कि प्रज्वल रेवन्ना के पिता एचडी रेवन्ना ने उनकी पत्नी को अपने झांसे में लिया, ब्रेन वॉश कर दिया, उनसे मुलाकात की।
ಬರೀ ಅಫಿಡವಿಟ್ ಮೇಲೆ ಚಾಲನೆ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ಅಫಿಡವಿಟ್ ಫಾರ್ಮ್ ಟ್ವೆಂಟಿ ಸಿಕ್ಸ್ ಏನು ಹೇಳ್ತದೆ ಅಂದಾಗ ಅವನ ಚರಸ್ಥಿರ ಆಸ್ತಿಗಳ ಬಗ್ಗೆ ತೋರಿಸ್ಕೊಬೇಕು. ಚರಸ್ಥಿರ ಆಸ್ತಿಗಳು ಅವನ ವ್ಯಕ್ತಿ- ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ಹಿನ್ನೆಲೆ, ಅವನ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಕೇಸಸ್ ಇದೆಯಾ, ಅವನ ಸೊಸೈಟಿಗೆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪರೆಂಟ್ ಆಗಿರಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ಫಾರ್ಮ್ ಟ್ವೆಂಟಿ ಸಿಕ್ಸಲ್ಲಿ ಒಂದು ಅಫಿಡವಿಟಲ್ಲಿ ಪ್ರಮಾಣ ಪತ್ರದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ಕೊತಾ ಇದ್ದಾರೆ.
यही नहीं, उसकी पत्नी ने देवेराजे के खिलाफ दहेज का केस कर दिया, जिसके बाद वे गिरफ्तार भी हुए।
ಆದರೆ ಯಾವುದೇ ವ್ಯಕ್ತಿ ವಿರುದ್ಧವಾಗಿ ಅವನಿಗೆ ಕರಪ್ಟ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಚಾರ್ಜ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ ಕಡ್ಡಾಯ ನಾಮಿನೇಷನ್ ಪೇಪರ್ಸ್ ಇರಲೇಬೇಕು ಅಂತ.
देवेराजे गौड़ा का कहना है कि रेवन्ना ने उनकी पत्नी का उनके खिलाफ ही इस्तेमाल किया।
ಆದರೆ ಕೆ ಮಂಜು ಹತ್ರ ನಾಮಿನೇಷನ್ ಪೇಪರ್ ಇರಲಿಲ್ಲ.
वे कहते हैं कि उनके पास अपनी पत्नी का भी वीडियो है।
ಕಾರಣ ಯಾಕೆ ಅಂದರೆ ಅವ್ರು ತೊಗೊಂಡಿಲ್ಲ ಅಂತಂದು.
अब वे अपनी पत्नी के साथ नहीं रहते, उनका परिवार टूट चुका है।
ನನಗೆ ನಾಮಿನೇಷನ್ ಪೇಪರ್ ಕೊಟ್ಟು ನಾನೊಬ್ಬ ವೋಟರ್ಸ್ ಆಗಿ ನಾನಲ್ಲಿ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಕ್ಷದ ಒಬ್ಬ ಸದಸ್ಯನಾಗಿ ನಾನಲ್ಲಿ ಮೆಂಬರ್ ಆಗಿ ನಾನಲ್ಲಿ ಇವರ ವಿರುದ್ಧ ನಾನು ಪಕ್ಷದ ಪರವಾಗಿ ಚುನಾವಣೆ ಹಾಕಬೇಕು ಅಂತ ನಾನು ಒಂದು election ಪಿಟಿಷನ್ ಅಥವಾ ನಿಲ್ಲಿಸ್ತೀನಿ ನಾನು ರಿಟ್ ಪಿಟಿಷನ್ ಹಾಕ್ತೀನಿ, ಮ್ಯಾಂಡಮಸ್ ತೊಗೊಂಡು ನಾನು ನಮಗೆ ಇವರು ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಯವರು ನಮಗೆ ನಾಮಪತ್ರಗಳನ್ನ ಕೊಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿ ಚುನಾವಣೆಗೆ ಸಮಯ ಮೀರ್ತಾ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ.
ये देवेराजे गौड़ा के आरोप हैं। इस इंटरव्यू में देवेराजे गौड़ा कह रहे हैं कि यह सिर्फ उनके साथ नहीं हुआ, बल्कि हजारों केस ऐसे हैं जिन्हें रेवन्ना ने बर्बाद कर दिया। हम वार्ता भारती की अनुमति से उस इंटरव्यू का हिस्सा आपको सुना रहे हैं। कन्नड़ा में है, अनुवाद दे रहे हैं।
ನಾನು ದಿವಂಗತ ಪುಟ್ಟಸ್ವಾಮಿಗೌಡರ ಭಾಳ ಪರಮ ಭಕ್ತ ನಾನಲ್ಲಿ, ಅವರ ಅನುಯಾಯಿ ನಾನಲ್ಲಿ. ಸೊ ನಮ್ಮ ಊರಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಜೆ ಡಿ ಎಸ್ ಪ್ರಬಲವಾಗಿತ್ತು. ನಾನೊಬ್ಬನೇ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದ ಪ್ರಮುಖ ಕಟ್ಟಾಳ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ. ನಾನೊಬ್ಬನ ತ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಹಲವಾರು ಬಾರಿ ಮಾತನಾಡಿದರು, ರೇವಣ್ಣವರೇ ಮಾತಾಡಿದರು. ತದನಂತರ ನನ್ನ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ಮನೆಗೆ ಬಂದ, ಇಲ್ಲದಿದ್ದ ಮನೆಗೆ ಬಂದ ಹೆಂಡತಿ ಹತ್ರ ಮಾತುಕತೆ ಮಾಡೋಂಥ ವಿಚಾರ ಮಾಡಿದರು. ಇವತ್ತು ನನ್ನಿಂದ ಡೈವರ್ಸ್ ಆಗಿದ್ದ ಹೆಣ್ಮಗಳು ಬೇರೆ ಅದಾಳಲ್ಲಿ. ಇವತ್ತು ಅವಳು ಏನೋ ಸುಳ್ಳು ಕತೆಗಳು ಹೇಳ್ಬೋದಲ್ಲಿ, ಇದು ಸತ್ಯ ಘಟನೆ ಇದು.
ಇವತ್ತು ಆ ಮಕ್ಕಳು ನಾನು ಸಾಕ್ತಾಯಿದ್ದೀನಿ ನಾನಲ್ಲಿ. ಸೊ ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಆಕೆ ಯಾವ ರೀತಿ ಬ್ರೇನ್ ವಾಶ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಅಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತ ಸರ್ಕಾರ ಪಿಸ್ತೂಲ್ ಎಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟಿದೆ ನನಗೆ, ನನ್ನ ಸೆಕ್ಯೂರಿಟಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೆ. ನನ್ನ ವೆಪನ್ ಬೆಂಗಳೂರಿನಲ್ಲೇ ಇತ್ತು ನನ್ನಲ್ಲಿ. ಈ ಬೆಂಗಳೂರು ಇದ್ದಂಥ ವೆಪನ್ನ ಆಕೆಯಿಂದ ಹಾಸನಕ್ಕೆ ತರಿಸ್ಕೊಂಡು ಅಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಮಾರಣಾಂತಿಕ ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡಿ ಅಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಸುಳ್ಳು ಕೇಸನ್ನ ಹಾಕಿದರು. ನಾನು ಬೆಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ವರದಕ್ಷಿಣೆ ಕಿರುಕುಳ ಕೇಸ್ ಬಂತು ಅಲ್ಲಿ. ದುರಂತ ಏನು ಅಂದರೆ ನಾನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಮದುವೆ ಆಗಿದ್ದು, ನಾನು ಅವ್ರ ತಂದೆಗೆ ದುಡ್ಡು ಕೊಟ್ಟು ಮದುವೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡದ್ದು, ಅವ್ರ ಮನೇಲಿ ವಿರೋಧ ಮಾಡಿ ಒಪ್ಪ ಮದುವೆ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಕೊಡೋಕೆ ಒಪ್ಪಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಕೂಡ ನಾನಲ್ಲಿ ಅವಳನ್ನ ನಾನು ಅವಳೇ ಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ಅವಳು ನನ್ನ ನಾನೇ ಬೇಕು ಅಂತ ಅವಳು ಮದುವೆ ಆದಳಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಯಾವ ವರದಕ್ಷಿಣೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅವರು? ವರದಕ್ಷಿಣೆ ಕಿರುಕುಳ ಕೇಸ್ ಕೊಟ್ಟರು ಅಲ್ಲಿ ಎಫ್ ಐ ಆರ್ ಮಾಡಿಸಿಲಿ. ಇದೇ ಮಹಾನುಭಾವ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಎಚ್ ಡಿ ರೇವಣ್ಣವರು ಪುರುಷೋತ್ತಮ್ ಅಂತೇಳಿ ಎಸ್ ಪಿ ಆಗಿದ್ದಾನೆ ಈಗೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಯಾವುದೋ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿದ್ದಾನೆ ಅವನು. ಆತ ನಮ್ಮ ಒಣೇಶ್ವರಲ್ಲಿ ಡಿ ಎಸ್ ಪಿ ಆಗಿದ್ದರು. ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಪ್ರೆಸರ್ ಹಾಕಿ ಅಲ್ಲಿ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಪೊಲೀಸ್ ಇಲಾಖೆ ಅವರು ಈ ಒಂದು ಕವಚ ಹಾಕಿರ್ತಾರೆ, ಕಾಕಿ ಕವಚಗಳನ್ನ, ಅವರಿಗೆ ಸತ್ಯ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದಲ್ಲ ಏನು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಒಬ್ಬ ಅಮಾಯಕ ಮೇಲೆ ಎಫ್ ಐ ಆರ್ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೀವಿ ನಾವಲ್ಲಿ. ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಎ ಡಿ ಜಿ ಪಿನ ಐ ಜಿ ಆಫೀಸಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಶರಶ್ಚಂದ್ರ ಸಾಹೇಬ್ ಅವರು ಎಸ್ ಪಿ ಆಗಿದ್ರಲ್ಲಿ. ನಾನು ಇವತ್ತು ಕೂಡ ಅವ್ರಿಗೆ ನಾನು ಭಾಳ ಗೌರವಪೂರ್ವಕ, ನಾನು ಹೃದಯಪೂರ್ವಕ ಅವ್ರಿಗೆ ನಾನು ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ನಾನು ಕಾರಣ ಯಾಕೆ ಅಂತಂದರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಎಸ್ ಪಿ ಆಗಿರೋ ಸತ್ಯ ಗೊತ್ತಿತ್ತು, ಒಬ್ಬ ಅಮಾಯಕ ಮೇಲೆ ಕೇಸ್ ಹಾಕ್ತಾರೆ ಇವರು. ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿನ ಅವ್ರ ಮನೆಗೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋದ್ರು. ಅವಳ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಉಪಯೋಗಿಸ್ಕೊಂಡ್ರು ಅವಳನ್ನು, ಎಲ್ಲ ರೀತಿ ದುಶ್ಚಟಗಳಿಗೆ ಅವಳನ್ನು ಭಾಗಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರು ಅಲ್ಲಿ. ಅವಳಿಂದ ಹಲವಾರು ಕೇಸನ್ನು ಕೊಡಿಸಿದ್ರು ಅಲ್ಲಿ. ನನ್ನ ನನ್ನ ವಿರುದ್ಧವಾಗಿ ಇವರೇ ರೇವಣ್ಣವರನ್ನೇ ಬರಲಿ ನನ್ನ ಮುಂದೆ ಯಾರ ಯಾವ್ದಾರ ಟಿ ವಿಲಿ ನನ್ನ ಮುಂದೆ ಎದುರುಗಡೆ ಬಂದು ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅವರಲ್ಲಿ. ಇವರೇ ತಾಂಡವಿಷ ಅಂತ ಲಾಯರ್ ಮಡಗಿದ್ರು, ಇವರೇ ಫೀಸ್ ಕೊಡೋದು. ಯಾಕೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಫೀಸ್ ಇವರು? ಇವ್ರು ಯಾಕೆ ಲಾಯರ್ ಮಡಗ್ತಾರೆ ಅಲ್ಲಿ? ಇವಳಿಗೆ ಅವ್ರ ಮನೆ ಕೆಲಸ ಏನು? ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಕಾಫಿ ಟೀ ಮಾಡೋ ಕೆಲಸ ಏನಿದೆ ಇವಳಿಗೆ? ಅವ್ರ ಮನೆಯೊಳಗೆ ಹೋಗಿ ಅವ್ರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಈಗ ಯಾವುದೇ ವ- ಕಕ್ಷದ ಯಾರೋ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಕ- ಆ, ಯಾರೋ ನೋಡಕ್ಕೆ ಬಂದಾಗ, ಪಬ್ಲಿಕಸ್ ನೋಡಕ್ಕೆ ಬಂದಾಗಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಎಲ್ಲ ಕೂರಿಸ್ತಾರೆ. ಇವಳಿಗೆ ಒಳಗಡೆ ಏನು ಕೆಲಸ ಇವಳಿಗೆ ಹೆಣ್ಮಕ್ಳಿಗೆ? ಬೇಕಂದ್ರೆ ವಿಡಿಯೋ ರೇವಣ್ಣ ವಿಡಿಯೋ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅದು ನಾನಲ್ಲಿ, ನಾ ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡ್ಸಿದ್ದೀನಿ ಅದ.
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್. ಅಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಮನ್ನ ಹಣಿಯೋದಕ್ಕೆ ಅಂತಾನೆ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ರು.
ಏ ನನ್ನನ್ನು ಮುಗ್ಸೋಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಾನು ಹೆಂಡ್ತಿನ ಬಳಸ್ಕೊಂಡ್ರು. ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೆಂಡ್ತಿ ನನ್ನ ನಾನು ಬೇಡ ಬೇಡ, ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಬೆಳ್ಳಿಗೆ ಕ್ಯಾನ್ಸರ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗಿದೆ, ಆ ಬೆಳ್ಳು ಮಡಿಕೊಂಡ್ರೆ ಇಡೀ ದೇಹ ಹೋಯ್ತದೆ ಅಲ್ಲಿ, ನಾನು ಬೆಳ್ಳನ್ನ ಕಟ್ ಮಾಡಾಕ್ತೀನಿ ನಾನು.
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್. ಅದ್ ಅದನ್ನ ನೀವು ಚಾಲೆಂಜ್ ಆಗಿ ತಗೊಂಡ್ರಿ, ನನ್ನ ಸಂಸಾರ ಹಾಳಾಗಿದೆ.
ಒಂದು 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 ನೋಡಿ, ನಾನು ಇದು ನನ್ನ ವೈಯಕ್ತಿಕ ಸಂಸಾರ ಅಂತಲ್ಲ, ನನ್ನ ಹತ್ರ ಸಾವಿರಾರು ದಾಖಲೆಗಳಿದೆ. ಅದು ಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ ನಾನು ಯಾವುದೇ ದಾಖಲೆಯಲ್ಲಿ ಯಾವುದೂ ಮಾತಾಡಲ್ಲ.
बताइए, बीजेपी का विधानसभा का उम्मीदवार कह रहा है कि एचडी रेवन्ना ने कथित रूप से उनकी पत्नी को झांसे में कर लिया, परिवार को बर्बाद कर दिया, हजारों केस की बात कर रहे हैं। इस इंटरव्यू के तीन महीने बाद दिसंबर 2023 में इसी देवराजे गौड़ा ने बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बीवाई विजेंदर और भाजपा महासचिव बीएल संतोष को पत्र लिखकर वीडियो की जानकारी दी थी। क्या देवेराजे गौड़ा एचडी रेवन्ना पर किसी और वजह से आरोप लगा रहे थे? इसकी भी जांच होनी चाहिए। लेकिन वीडियो वायरल होने और रेवन्ना के घर में काम करने वाली महिला के एफआईआर के बाद यह थ्योरी थोड़ी कमजोर लगती है। सवाल है कि जब देवेराजे गौड़ा ने पत्र लिखकर पार्टी को बता दिया, तब बीजेपी ने कार्रवाई क्यों नहीं की? इसके बाद भी बीजेपी ने जेडीएस के लिए वो सीट छोड़ी, प्रज्वल के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने प्रचार किया।
साथियों, मैसूरू से एनडीए के उम्मीदवार श्री यदुवीर कृष्णा कृष्णादत्त यमराज वाडियर, चामराज वाडियर, चामराज नागर से श्री एस बालाराज, हासन लोकसभा से एनडीए के श्री प्रज्वल रेवन्ना और मंड्या से मेरे मित्र एच डी कुमार स्वामी। आने वाली 26 अप्रैल को इनके लिए आपका हर वोट मोदी को मजबूती देगा, देश का भविष्य तय करेगा।
ನಾನು ಈಗಾಗಲೇ ಸುಮಾರು ಎಂಟು ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆ ತಮ್ಮ ಮಾಧ್ಯಮದಲ್ಲೇ ಬಂದು ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ತಮ್ಮ ಸ್ಟುಡಿಯೋದಲ್ಲೇ ನಾನು ಇಂಟರ್ವ್ಯೂವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೆ ಅಲ್ಲಿ.
देवेराजे गौड़ा ने आज भी वार्ता भार्ती को बयान दिया है, कहा है कि सात महीने पहले जो इंटरव्यू में कहा था उस परिवार का चरित्र अब साबित हो गया है, सामने आ गया है।
ಅವ್ರ ಕುಟುಂಬದ ಚರಿತ್ರೆ ಬಗ್ಗೆ ನಾನು ಮಾತನಾಡಿದ್ದೆ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ.
ये सारी बातें अब पब्लिक में हैं।
ಅದು ಇವತ್ತು.
क्या गोदी मीडिया के एंकरों को वार्ता भार्ती को दिए इस इंटरव्यू के बारे में पता नहीं? और अब जब पता चल जाएगा तो वे इस इंटरव्यू का क्या करेंगे, दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे? देवेराजे गौड़ा जब सात महीना पहले इंटरव्यू देकर यह सब आरोप लगा रहे थे, तब यह मामला इतना बड़ा क्यों नहीं बना? bjp ने तभी एक्शन क्यों नहीं लिया? लेकिन इसी देवेराजे गौड़ा के एक बयान से bjp उत्साहित हो गई और खबरें चलने लग गई। देवेराजे गौड़ा का बयान आया कि ड्राइवर ने कांग्रेस नेताओं को पहले वीडियो दिया। खबरें चली कि कांग्रेस को पहले से पता था, सरकार को वीडियो को जानकारी थी, तब भी सरकार ने समय पर एक्शन नहीं लिया। यानी अब दोषी bjp नहीं, कांग्रेस ज्यादा है। कुमारस्वामी ने भी कहा कि कांग्रेस ने वीडियो लीक कर पीड़ित महिलाओं की गरिमा का उल्लंघन किया। हेडलाइन बदल बदल कर मूल खबर से नजर हटाने की यह एक और कोशिश है। लेकिन प्रज्वल रेवन्ना के पूर्व ड्राइवर कार्तिक ने मीडिया में बयान दे दिया कि वीडियो उसी ने दिए और केवल और केवल bjp के नेता देवराजे गौड़ा को दिए, कांग्रेस के नेताओं को नहीं।
ಪರಾಜಿತ ಹೋಗ್ಬೇಕು ದೇವರಾಜೇಗೌಡರು ಬಿಟ್ರೆ ನಾನು ಇನ್ ಯಾವುದೇ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮುಖಂಡರಿಗಾಗ್ಲಿ ಇನ್ನೊಬ್ರಿಗೆ ಯಾರು ಯಾರು ಕೊಡ್ಲಿಲ್ಲ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅವರು. ಏನಕ್ಕೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಬಂದೆ? ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅವ್ರ ಜೊತೆ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಅವ್ರ ಜೊತೆ ಒಡನಾಟ ಇಟ್ಕೊಂಡು ನಾನು ಹಾಕಿದ ಕೇಸ್ನೇ ಅದು ಬಿ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಹಾಕ್ಬಿಟ್ಟು ಇದ್ರಲ್ಲಿ ಏನು ಸಾಕ್ಷಿ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡ್ತಾರೆ ಸಾಕ್ಷಿ ಎಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟರು ಅಂಥದ್ರಲ್ಲಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನವ್ರ ಕೈ ಅನುಮತಿ ನಾನು ಹೆಂಗ್ ಹೋಗ್ಲಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬಿಟ್ಟು ಇವ್ರ ಹತ್ರಕ್ಕೆ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟೆ.
ड्राइवर कार्तिक ने कहा कि उसने देवराजे गौड़ा से मदद मांगी क्योंकि रेवन्ना परिवार उसे काफी परेशान कर रहा था, उसकी जमीन का टुकड़ा अपने नाम कर रहा था।
ಬಟ್ ಇವರು ಇದೇ ತರ ಮೋಸ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ನನಗೆ.
देवराजे गौड़ा ने कार्तिक से इंसाफ दिलाने का वादा किया।
ಇವ್ರು ನಿನ್ನೆ ಮೊನ್ನೆ ನೋಡ್ತಾರೆ, ನಿನ್ನೆ ಮೊನ್ನೆ ನೋಡ್ತಾರೆ, ಇವ್ರು ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಪೆನ್ ಡ್ರೈವ್ ಇವ್ರು ಹಂಚಿದ್ರು, ಇನ್ನೊಬ್ರು ಕೊಟ್ಟು ಹಂಚ್ಕೊಂಡ್ರು, ಯಾ ಬಿಜೆಪಿ ಹಂಚ್ಕೊಂಡ್ರು ಅಥವಾ ಹೆಂಗ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ.
कार्तिक ने कहा कि अगर मुझे कांग्रेस के पास ही जाना होता वीडियो देने के लिए तो देवेराजे गौड़ा से इंसाफ क्यों मांगता।
ಬಟ್ ಇವ್ರ ಒಬ್ರಿಗೆ ಬಿಟ್ಟು ನಾನು ಯಾರು ಕಾಪಿ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ. ಇವ್ರ ಮೇಲೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಆಪಾದನೆ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಇವ್ರ ಮೇಲೆ ಆಪಾದನೆ ಹೊರಿಸ್ತಾರೆ.
देवेराजे गौड़ा ने दावा किया था कि कार्तिक ने उन्हें बताया है कि पेन ड्राइव डी के शिवकुमार को दे दी गई थी।
ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಇನ್ನೊಬ್ರಿಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ನಾನ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಕೊಡೋದಾಗಿ.
आज किसी तरह इस खबर को खत्म करने के लिए कई तरह की हेडलाइनें पैदा की जाने लगी। आपने ड्राइवर के बयान की सच्चाई देख ली, bjp के नेता देवराजे गौड़ा का इंटरव्यू देख लिया। इसके बाद भी अमित शाह यह बयान देते हैं कि वे मातृशक्ति के साथ हैं। लेकिन जब देवेराजे गौड़ा पत्र लिख रहे थे, वार्ता भार्ती को इंटरव्यू दे रहे थे, एच डी रेवन्ना पर आरोप लगा रहे थे, तब उनकी पार्टी ने एक्शन क्या लिया? प्रज्वल रेवन्ना को सस्पेंड किया गया है, लेकिन एफआईआर तो एच डी रेवन्ना के खिलाफ भी हुई है, उनके खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई हुई?
इसलिए हमारा सवाल है कि कार्रवाई के नाम पर किसी को सस्पेंड करना, बयान के नाम पर इधर-उधर की बातें करना, यह सब क्यों किया गया? क्या इसलिए कि अलग-अलग हेडलाइन से मामले को भटका दिया जाएगा और मूल सवालों से लोगों की नजर हट जाएगी?
देखिए, श्री रेवन्ना का जो समाचार समाचार पत्रों में और चैनलों में चल रहा है वो बिल्कुल आघातजनक है। ऐसा सहन किया ही नहीं जा सकता। और भारतीय जनता पार्टी का स्टैंड बहुत स्पष्ट है, हम देश की मातृशक्ति के साथ खड़े हैं, देश की नारी शक्ति के साथ खड़े हैं। नरेंद्र मोदी जी का पूरे देश को एक कमिटमेंट है कि कहीं पर भी मातृशक्ति के अपमान को सहन नहीं किया जाना। परंतु कांग्रेस पार्टी जो हम पर आरोप लगाना चाहती है, मैं छोटी सी बात पूछना चाहता हूं, वहां सरकार किसकी है? सरकार कांग्रेस पार्टी की है। फेक वीडियो आपके ध्यान में ही होंगे क्योंकि टाइम पर रिलीज किए गए हैं। और अब तक कार्यवाही कांग्रेस पार्टी ने क्यों नहीं की? कार्यवाही हमने नहीं करनी है। ये लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू स्टेट का इश्यू है। प्रियंका जी हमसे सवाल पूछ रही है, मैं प्रियंका जी को कहना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी जी और मुझसे सवाल पूछने की जगह आपके मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री को सवाल करिए कि आपकी सरकार क्या कर रही है, क्यों जांच नहीं हो रही है। इस प्रकार की घटनाओं को सार्वजनिक जीवन में, समाज में या निजी तौर पर कहीं पर कोई स्थान नहीं होना चाहिए। कठोर से कठोर कदम उठाने।
अमित शाह ने कांग्रेस सरकार से सवाल पूछा, अभी तक क्या कार्रवाई की गई, क्यों देरी हुई? यह सवाल पूछने से पहले अमित शाह को बता देना चाहिए था कि केंद्र सरकार ने अब तक क्या कार्रवाई की है प्रज्वल रेवन्ना को विदेश से भारत लाने में। यही बता देते कि प्रज्वल को किसने भगाया, प्रज्वल कहां भागा हुआ है, पता bjp को था या नहीं। पत्र के जरिए, देवेराजे गौड़ा के जरिए पता तो था। इसके बाद भी दिसंबर महीने में देवेगौड़ा परिवार को दिल्ली बुलाया जाता है। देवेगौड़ा का पूरा खानदान परिवारवाद समेटकर प्रधानमंत्री मोदी के सरकारी निवास पर आता है, जहां प्रधानमंत्री ने परिवारवाद के सबसे बड़े प्रतीक का खूब स्वागत किया। क्या तब भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नहीं पता था कि प्रज्वल का रिकॉर्ड क्या है, एच डी रेवन्ना का क्या रिकॉर्ड है, बाप बेटे का क्या रिकॉर्ड है? यहां तक पहुंचने के अपने नियम कायदे तो होते होंगे, छानबीन की प्रक्रिया भी होती होगी। क्या तब भी किसी ने, आईबी ने, खुफिया विभाग ने प्रधानमंत्री को अलर्ट नहीं किया कि प्रज्वल रेवन्ना, एच डी रेवन्ना का यहां आना ठीक नहीं, दोनों का रिकॉर्ड ठीक नहीं? उस दिन तो प्रधानमंत्री ने बड़े हर्ष के साथ फोटो ट्वीट किया, एक ही परिवार के तीन तीन नामों के आगे जी लगाकर आभार प्रकट किया। प्रधानमंत्री मोदी ने प्रज्वल के पिता एच डी रेवन्ना जी को भी टैग किया। अब इनके खिलाफ भी आरोप लग रहे हैं, मगर प्रज्वल रेवन्ना को उन्होंने टैग नहीं किया। आरोप बाप पर भी है एच डी रेवन्ना पर, मगर उनके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई? एफआईआर में भी एच डी रेवन्ना का नाम है। मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार प्रज्वल रेवन्ना खुद ही वीडियो बनाता था, अपने लैपटॉप में सेव करता था ताकि वो ब्लैकमेल कर सके। अभी बिल्कुल कोई अंदाजा नहीं कि यह आदमी वीडियो बनाकर किस-किस काम के लिए ब्लैकमेल किया करता था। प्रज्वल रेवन्ना लगता है लंबे समय के लिए भाग गया है। अगर यह भागा नहीं होता तो ट्वीट कर सकता था, मगर इसका ट्विटर हैंडल सूना पड़ा है। हालत यह है कि सवाल प्रधानमंत्री से हो रहा है, जवाब गृहमंत्री दे रहे हैं। प्रधानमंत्री से पूछा जा रहा है कि उन्हें प्रज्वल के बारे में जानकारी थी या नहीं, उन्होंने 14 अप्रैल को प्रज्वल के लिए वोट क्यों मांगे, क्यों प्रचार किया। कर्नाटका की मंत्री लक्ष्मी हेबलकर ने कहा है कि अमित शाह को भी प्रज्वल के मामले की जानकारी थी। उन्होंने दावा किया है कि जब अमित शाह की मैसूरू में रैली हुई तब पूर्व विधायक प्रीतम गौड़ा और आरटी रामस्वामी ने उन्हें मिलकर इसकी जानकारी दी थी। जेडीएस से गठबंधन के लिए मना भी किया। तब अमित शाह ने क्या किया? अमित शाह को लक्ष्मी हेबलकर के आरोपों का जवाब देना चाहिए। बीजेपी के नेता अचानक से कहने लगे हैं कि महिलाओं के खिलाफ अत्याचार के मामले में जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जाती है। यह बयान केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने दिया है। मतलब यह भी अजीब है, लोगों ने देखा ही है कि जब बीजेपी के सांसद ब्रजभूषण सिंह पर महिला पहलवानों ने यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए, तब बीजेपी ने और प्रधानमंत्री मोदी ने इस कदर जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई कि हताश होकर आरोप लगाने वाली महिलाएं ही कुश्ती छोड़कर चली गईं। मणिपुर में महिलाओं को निर्वस्त्र करके दौड़ाया गया, तब तो महिला विकास मंत्री स्मृति ईरानी मणिपुर तक नहीं गईं। क्या यह जीरो टॉलरेंस की नीति थी?
देखिए, यही है बीजेपी का मॉडल और यही है मोदी जी का मॉडल। और ये पहला कोई ऐसा इंसिडेंट नहीं है, इससे पहले भी हम लोगों ने देखा जब मणिपुर जल रहा था तो प्रधानमंत्री गए नहीं, चुप्पी साध ली, गायब भी हो गए। जब महिला पहलवान के साथ शोषण हो रहा था, जब वो धरने पे बैठी हुई थी और उन्हीं के सांसद जो है इस तरह का काम कर रहे थे, उस पर भी प्रधानमंत्री जी ने चुप्पी साधी, कुछ नहीं बोला। और जब ये हुआ है, लगभग ढाई हजार महिलाओं के साथ शोषण का आरोप लगा है, जो इतना बड़ा स्कैंडल हुआ है, इनके कुछ दिन पहले ही प्रधानमंत्री जी प्रचार में गए हुए थे और वो जो है अब फरार पाए जाते हैं, पता चलता है कि विदेश चले गए। तो ये दिखाता है कि प्रधानमंत्री जो है इनका विकास का क्या मॉडल है।
पूरी तरीके से bjp के लोग जो है, इन लोगों को जो है सख्त कार्रवाई करने के बजाय दोषियों को भगाना और बचाने का काम कर रहे हैं। मोदी जी बोलते थे बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, लेकिन मोदी जी क्या हो रहा है? आपके राज्य में, आपके कार्यकाल में लगातार जो है आपके भाजपा के लोग, आपके अलायंस के लोग इस तरह का घिनौना काम कर रहे हैं और आप लोग जो है चुप्पी साधे।
जनता दल सेक्युलर के नेता एच डी कुमारस्वामी तो अलग ही लाइन पर चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस वीडियो का इस्तेमाल कर उनके परिवार का नाम खराब किया जा रहा है। यह बात तो तब सही होती जब वीडियो फर्जी होता। अगर वीडियो खुद प्रज्वल ने बनाए हैं, हरकतें उसने की है, तो फिर परिवार का नाम प्रज्वल ने खराब किया या विपक्ष ने? प्रज्वल को पार्टी से सस्पेंड किया गया है, लेकिन इस तरह की कार्रवाई से बहुत भरोसा नहीं होना चाहिए। देवेगौड़ा के परिवार को बताना चाहिए कि जिसे निलंबित किया गया है वह भागा कहां है, उसके भागने की जानकारी परिवार में किस-किस को थी, पार्टी में किसे थी, परिवार ने क्यों नहीं जानकारी देश को दी। यह बर्लिन है, 29 अप्रैल का यह वीडियो है। हैरानी की बात है कि गोदी मीडिया का कोई पत्रकार अभी तक जर्मनी नहीं पहुंचा और प्रज्वल की खोज नहीं कर रहा है। उससे भी हैरानी की बात है कि विदेशों में भारत के राजदूतों के बयान नहीं आ रहे हैं। आयरलैंड के अखबार में नरेंद्र मोदी के बारे में कुछ लिख जाता है तो वहां के राजदूत ने अखबार को लंबा चौड़ा पत्र लिख दिया और पत्र में मोदी मोदी कर दिया, तो जर्मनी के राजदूत का बयान क्यों नहीं आ रहा है? यही सांसद अगर विपक्ष का होता तो तमाम दूतावासों से बयान आने लग जाते। इस बीच आप दर्शक अपने स्क्रीन पर बर्लिन की इन खूबसूरत तस्वीरों का आनंद मत लीजिए, बल्कि उन तमाम महिलाओं का ख्याल कीजिए जो इस वक्त प्रज्वल के कारण भयंकर तनाव में होंगी। सोचिए कि इतने दिनों से यह सांसद ऐसी हरकतें कर रहा है, इसके बाप पर भी कथित रूप से ऐसे आरोप हैं, एक भी औरत सामने आने की हिम्मत नहीं जुटा सकी। इनका आतंक कितना भयंकर होगा। क्या उसका किसी पत्रकार पर भरोसा नहीं रहा होगा? क्या उन महिलाओं का किसी एंकर पर भरोसा नहीं रहा होगा? क्या उन महिलाओं का किसी अखबार के संपादक पर भरोसा नहीं रहा होगा? किसी पुलिस अफसर पर भरोसा नहीं रहा होगा? समाज पर भरोसा नहीं रहा होगा? यह कितना भयानक है कि वे चुप रह गईं, उनके साथ लंबे समय तक कितना गलत होता रहा। उनके चुप रह जाने के इन कारणों पर सोचिए, अफसोस भी कीजिए कि पता नहीं कितनी महिलाएं इस वक्त मानसिक रूप से टूट चुकी होंगी और भारत के पूर्व प्रधानमंत्री का पोता और हासन लोकसभा से उम्मीदवार जर्मनी की सुख सुविधाओं का आनंद ले रहा होगा, यहां की स्प्री नदी के तट पर मछली पकड़ रहा होगा। प्रज्वल कहां है अभी तक इसके बारे में भारत सरकार ने क्यों नहीं पुष्ट घोषणा की है?
कि आज कर्नाटका में एक बहुत बड़ी बात निकली है कि उनके साथ जो मंच पे खड़े थे, जिनके लिए मोदी जी ने वोट मांगा, उन्होंने हजारों महिलाओं के साथ दुष्कर्म किया, हजारों महिलाओं के साथ। मैं पूछना चाहती हूं मोदी जी क्या कहते हैं इसके बारे में, क्या कहते हैं हमारे प्रधानमंत्री इसके बारे में, हमारे गृह मंत्री क्या कहते हैं इसके बारे में। कुछ समय पहले तीन दिनों के लिए मैं अपनी बेटी से मिलने गई, प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी बोलने लगे कि प्रियंका गांधी विदेश में गई है। जहां मैं जाती हूं इनको पता चल जाता है, जहां विपक्ष के नेता जाते हैं इनको पता चल जाता है, लेकिन इस तरह का अपराधी, इस तरह का राक्षस इस देश को छोड़ के चले जाता है और इनको पता नहीं चलता। हम कैसे यकीन कर सकते हैं इस बात पर? सब चीज, हर जानकारी इनके पास जाती है, सब नेताओं पे ये ध्यान रखते हैं कौन कहां जा रहा है, क्या कर रहा है। और इतना बड़ा अपराध करके इनके नाक के सामने कोई देश से भाग गया और ये कुछ नहीं कह रहे हैं। देखिए बहनें, इनसे जवाबदेही मांगिए, इनसे जवाबदेही मांगिए, इनसे सवाल उठाइए। इनकी हिम्मत नहीं होनी चाहिए, मोदी जी की हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि किसी के मंगलसूत्र के बारे में बात करें जब तक ये अपराधी वापस नहीं आएगा।
कांग्रेस सरकार ने एसआईटी का गठन कर दिया है, लेकिन अभी तक एसआईटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई है, तो पता नहीं है आधिकारिक रूप से प्रज्वल रेवन्ना के कितने वीडियो हैं। कांग्रेस कहती है 3000 वीडियो हैं, बीजेपी के नेता भी यही संख्या बताते हैं। सरकार को बताना चाहिए, एसआईटी को बताना चाहिए कि प्रज्वल ने कुल कितनी महिलाओं को प्रताड़ित किया है, कितनी महिलाओं के साथ कथित रूप से यौन हिंसा की है, यौन शोषण किया है और कितनी महिलाओं के साथ कथित रूप से बलात्कार किया है। एक ही एफआईआर हुई है, जिस महिला ने एफआईआर दर्ज कराई है वो प्रज्वल के घर में काम करती थी। यह तस्वीर 15 अप्रैल की है। 14 अप्रैल को मैसूर में प्रधानमंत्री की रैली हुई। उसके अगले दिन होले नरसीपुर में बीजेपी और जेडीएस के कार्यकर्ताओं का संयुक्त सम्मेलन हुआ, उसी की यह तस्वीर है। इस फोटो में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बीवाई विजयेंद्र और प्रज्वल बैठे हैं। प्रज्वल ने भी बीजेपी का गमछा पहना हुआ है। प्रज्वल रेवन्ना ने खुद इस फोटो को ट्वीट किया है। हमारा सवाल है, दिसंबर 2023 में ही बीजेपी के नेता देवेराजे गौड़ा ने बीवाई विजेंद्र को पत्र लिखकर बता दिया था कि करीब 3000 वीडियो हैं, इसकी जांच होनी चाहिए। तो 15 अप्रैल को जब बीवाई विजेंद्र इस तरह से प्रज्वल के बगल में बैठे हैं, तब क्या उन्हें यह सब याद नहीं रहा होगा कि यह उम्मीदवार कैसा है? बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष को बताना चाहिए कि जब देवेराजे गौड़ा ने इसके वीडियो के बारे में बताया तो उन्होंने पार्टी में और किस-किस नेता को बताया और क्यों नहीं कार्रवाई की।
bjp का प्रदेश नेतृत्व इस सवाल से बच नहीं सकता और ना केंद्रीय नेतृत्व, क्योंकि देवेराजे गौड़ा ने वही पत्र bjp के राष्ट्रीय महासचिव बीएल संतोष को भी भेजा था, तो दिल्ली को पता था। फिर इन लोगों ने वीडियो को लेकर कार्रवाई क्यों नहीं की? 4 अप्रैल के हिंदू में छप चुका था कि भाजपा के कार्यकर्ता प्रज्वल रेवन्ना के लिए प्रचार नहीं करना चाहते हैं। उस दिन bjp के अध्यक्ष बीवाई विजयेंद्र ने कहा कि भाजपा के सभी कार्यकर्ताओं को प्रज्वल रेवन्ना के लिए प्रचार करना होगा। bjp के पूर्व एमएलए प्रीतम गौड़ा को भी प्रचार करना होगा, क्योंकि रेवन्ना अब एनडीए के उम्मीदवार हैं। 4 अप्रैल की यह खबर आपको बताई। अब इन तस्वीरों को देखिए जो 6 अप्रैल की हैं, जिस दिन bjp अपना स्थापना दिवस मनाती है। इस दिन प्रज्वल रेवन्ना हासन के अशोका होटल में जाते हैं, जहां पर भाजपा स्थापना दिवस मना रही थी। इस मौके पर होटल में जेडीएस और भाजपा का सम्मेलन चल रहा था। इन तस्वीरों को देखकर लगता है प्रज्वल मुख्य अतिथि हैं। bjp के अंदर भी वह एक बड़े नेता की हैसियत से सम्मानित किए जा रहे थे। तो कई सारे प्रमाण हैं जिनसे सवाल बनता है कि bjp जानते हुए भी क्यों अनजान बनी रही। क्या इसलिए कि एक सीट का सवाल है और जेडीएस से गठबंधन होगा तो दूसरी सीटों पर फायदा होगा? क्यों bjp के इन नेताओं ने उन महिलाओं की चिंता नहीं की जिन्हें प्रज्वल रेवन्ना ने प्रताड़ित किया? यही नहीं, महिला संगठनों ने एफआईआर की भाषा पर भी ऐतराज जताया है। कहा है कि शिकायत इस तरह से लिखी गई है कि आरोपी के बच निकलने में आसानी होगी, कमजोर धाराएं लगा दी गई हैं। महिला संगठनों ने पुलिस को पत्र लिखा है कि एफआईआर की समरी में बलात्कार का आरोप बनता है तो बलात्कार से संबंधित धाराएं लगाई जानी चाहिए थी। जनवादी महिला संगठन, women's anti violence association, democratic youth federation of India, national federation of Indian women, इन सब का कहना है कि एफआईआर एक महिला ने दर्ज कराई है, लेकिन बताया है कि जब प्रज्वल रेवन्ना घर पर होता था उसके साथ साथ 6 अन्य महिलाएं सहायिकाएं भी डरी होती थीं। वह उनके साथ भी कथित रूप से यौन उत्पीड़न करता था। ऐसी घटनाएं बार-बार हुई हैं और प्रज्वल ने इसके वीडियो बनाए हैं। वीडियो देखकर साफ लगता है कि कई वीडियो में इच्छा के विरुद्ध संबंध बनाए गए हैं जो बलात्कार की परिभाषा में आ सकते हैं।
प्रज्वल रेवन्ना के ऊपर दो संत्रस्त महिला कंप्लेंट दिया है, मगर होले नरसीपुर पुलिस स्टेशन वालों ने सिर्फ एक महिला का कंप्लेंट उन्होंने रिकॉर्ड किया है और एफआईआर करे हैं, एफआईआर तो करे हैं, मगर जो महिला कंप्लेंट दिए हैं, जो महिला लैंगिक शिकार थी, शिकार बनी है, वो महिला डिटेल लिखी है कि उनके ऊपर लैंगिक दौर्जन्य क्या क्या हुआ और रेप हुआ। उन्होंने बोलने के बाद भी होले नरसीपुर पुलिस स्टेशन वालों ने कि उस एफआईआर में अलग-अलग सेक्शन डाले हैं कि 354, 354 ए बी और 506, 509 डाले हैं।
मगर रेप सेक्शन नहीं डाले हैं। क्या ये भोले नरसिंहपुर पुलिस स्टेशन का इंस्पेक्टर जो आरोपी है उनको बचाने के लिए ये साजिश करे हैं? और इसके साथ साथ वो महिला की स्पष्ट संकेत, स्पष्ट रूप से कहा है कि उनके ऊपर कैसे क्या दौर्जन्य हुआ है कि उसके मुताबिक एफआईआर करना जरूरी है। और इसके साथ हमने ये भी आग्रह किया है, क्योंकि प्रज्वल रेवन्ना एंड फैमिली इतना बड़ा उनका कब्जा है उस एरिया में कि ऑफिसरों के साथ नाता है, इसीलिए हमने डिमांड करे हैं जो जो पुलिस ऑफिसर, जो जो अलग अलग ऑफिसर इस केस के दायरे में आते हैं कि उनको वहां से ट्रांसफर करना बहुत जरूरी है। हम और इसके साथ ಈಗಾಗಲೇ ऑलरेडी जो महिला कंप्लेंट दिया है वो सेकेंड एफआईआर करना और रेप सेक्शन डालना बहुत जरूरी है। और ये जो प्रज्वल है और इनके जो फैमिलीज के बात है, इनका मान रक्षण करने के लिए अगर मीडिया भी इसमें शामिल हो जाता है, एक गोदी मीडिया के साथ अगर दूसरा दूसरा मीडिया भी शामिल हो जाता है तो ये सख्त गलत है, सख्त गलत है।
यह घटना ऐसी नहीं है कि हेडलाइन से खबरें मैनेज हो जाएं, हेडलाइनें बदल देने से आपकी निगाह हट जाए। जांच में सहयोग करना, पार्टी से निलंबन करना, इन सब का इंसाफ से कोई संबंध नहीं है। इस बात को समझिए। जिन महिलाओं के साथ इस आदमी ने अत्याचार किया उनकी पहचान उजागर हो चुकी है। उन सभी को मदद की जरूरत है, इंसाफ की जरूरत है। उससे संबंधित कोई खबर आए, उससे संबंधित कोई कार्रवाई हो, तब समझिए कि इंसाफ की दिशा में काम हो रहा है। ये जांच में सहयोग करेंगे टाइप के फर्जी बयानों को खबर समझकर खबर पढ़ना बंद कर दीजिए। नमस्कार, मैं रवीश कुमार।